प्रिय छात्र, EDUCATION POINT BHG में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे भारत के 10 फसलों के उत्पादन में कौन से राज्य प्रथम स्थान पर है। 10 फसल ऐसे हैं जिसके उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है। तो इस वीडियो में पहला प-, पहला प्रश्न है गेहूं। गेहूं के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर है? तो गेहूं का उत्पादन सबसे अधिक उत्तर प्रदेश में होता है। उत्तर प्रदेश को यूपी भी कहा जाता है। यूपी में गेहूं का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। यह क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है, दसवीं का हो चाहे बारहवीं का हो, चाहे किसी प्रकार का कंपटीशन का एग्जाम हो, उसमें यह प्रश्न जरूर पूछा जाता है। तो गेहूं का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में। चावल, चावल यानी धान, धान का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में चावल का उत्पादन सबसे अधिक होता है। पश्चिम बंगाल के लोगों को मछली, मछली और चावल खाना बहुत पसंद रहता है। जूट, जूट का भी उत्पादन पश्चिम बंगाल में सबसे अधिक होता है। जूट का उत्पादन सबसे अधिक कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में। रबर, रबर का उत्पादन सबसे अधिक केरल में होता है, यानी रबर के उत्पादन में केरल भारत देश में प्रथम स्थान पर है। नारियल के उत्पादन में केरल प्रथम स्थान पर है। मतलब केरल में रबर का भी उत्पादन सबसे अधिक होता है और नारियल का भी उत्पादन सबसे अधिक होता है। और पश्चिम बंगाल में आप देख लीजिए चावल और जूट का उत्पादन सबसे अधिक होता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है कपास। कपास किसको कहते हैं? जिसे रुई होता है। कपास, कपास का उत्पादन महाराष्ट्र में सबसे अधिक होता है। सोयाबीन का उत्पादन मध्य प्रदेश में सबसे अधिक होता है। तंबाकू का उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है। चाय का उत्पादन सबसे अधिक आसाम में होता है। कॉफी का कर्नाटक में। कॉफी का उत्पादन सबसे अधिक कर्नाटक में होता है, यानी कर्नाटक नंबर वन पे है। तो इस प्रकार से 10 प्रश्न है इस वीडियो में, आप लोग 2-3 बार रिवाइज कर लीजिए। बहुत ही इम्पोर्टेंट ये वीडियो है। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।